नोएडा में पूर्व आईपीएस रामनारायण सिंह के सेक्टर 50 में आयकर विभाग की छापेमारी में 3 करोड़ कैश मिले हैं। घर के बेसमेंट में टीम को 600 से ज्यादा लॉकर मिले, जिसका सर्वे आयकर विभाग की टीम कर रही है। बरामद रुपए 3 लॉकर में रखे गए थे, 2 और संदिग्ध लॉकर जल्द ही तोड़े जा सकते हैं। ये रुपए किसके हैं, इसका जवाब अभी नहीं मिला है। इनकम टैक्स की टीम उन्हें तलाश कर रही है। आयकर विभाग की टीम ने देर रात 1 बजे लॉकर खोले और नोटों की गिनती चलती रही। नोएडा सेक्टर 50 में ये मकान पूर्व आईपीएस अधिकारी आर्यन सिंह का है और इस घर में इनका बेटा सुयश और उनका पूरा परिवार रहता है। पूर्व आईपीएस अधिकारी और उनकी पत्नी मिर्जापुर में रहते हैं। नोएडा में चुनाव में इस बार रिकॉर्ड ब्लैक मनी मिल रही है। 15 जनवरी से अब तक करीब 2.5 करोड़ रुपए की ब्लैक मनी मिल चुकी है। इन्हीं पैसों की जांच के दौरान इनकम टैक्स विभाग को पूर्व आईपीएस रामनारायण सिंह के यहाँ लॉकर होने, इनमें से किसी लॉकर में अघोषित 20 लाख की नकदी होने की जानकारी मिली। जब छापा पड़ा तो बेसमेंट के अंदर लगभग 600 प्राइवेट लॉकर मिले। पिछले 5 साल से मानसम कंपनी इस सेफ्टी वॉल्ट में लॉकर किराए पर देने का काम कर रही है। पूर्व आईपीएस अधिकारी की पत्नी के नाम पर निजी तौर पर प्राइवेट लॉकर किराए पर देने का काम किया जाता है। ये इनका पुश्तैनी काम है। विभाग के आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि कई लॉकरों में नकदी और आभूषण मिले हैं। यहाँ अनियमितताएं भी मिली हैं।
नहीं, हम रहते हैं ऊपर, हमारा परिवार रहता है, हमारा बेटा रहता है, बहू रहती है। हम भी जब आते हैं तो रहते हैं ऊपर, और नीचे एक माने डे केयर चलता है और एक ये वार्ड चलता है, जिसको मेरा बेटा जो इस समय यहाँ पर रहता है तो वो देखता है।
किस कंपनी के यहाँ पर लॉकर रखे हुए हैं?
ऐसा कंपनी नहीं है सच, इंडिविजुअल्स हैं, माने not as such company, individuals के लाकर।
और सर, हम आपसे ये जानकारी चाहते हैं कि जिस तरीके से ये इनकम टैक्स रेड में आपका नाम भी आ रहा है कि पूर्व आईपीएस, इसको भी लेकर क्या क्लेरिफिकेशन करना चाहेंगे?
हाँ, देखिए, ऐसा है कि अब पूर्व आईपीएस हैं तो हैं, माने उसमें, और हम कोई गलत काम नहीं कर रहे हैं, ये कानूनी काम है। बैंक लॉकर्स रेंट आउट करती है, हम भी लॉकर्स रेंट आउट करते हैं। हम जब बैंक से ज़्यादा फैसिलिटी देते हैं, माने इन the sense कि बैंक के लाकर 2 बजे तक चलते हैं, हमारे यहाँ 10 बजे से 8 बजे तक, और संडे को भी हम एक्सेस कराते हैं, तो हम फैसिलिटी ज़्यादा देते हैं। और बाकी ये कहीं से भी गैर कानूनी काम नहीं है।
कितने सालों से ये लॉकर आपके यहाँ नीचे बेसमेंट में चल रहा है?
ये 3-4 साल, माने 5 साल के करीब, 5 साल के करीब।
Okay, thank you.
देर रात 500 से ज्यादा लॉकरों को खंगाला गया। 5 संदिग्ध लॉकरों के मालिक सामने नहीं आए हैं। पकड़ी गई रकम सरकारी खाते में जमा होगी। NBT ऑनलाइन की रिपोर्ट।